हेलो स्वेंट्स हमारा जो सब्चेक्ट है वह है विजल बेसे जोगी है BCA 4 समिसर करिए और स्वेंट आज जो हार जो हार जो इंपोरेंट टॉपिक है वो है स्वेंट इससे पहले हमने lecture back में क्या होता है किसलिए यूज करते है उसको हमने जो है उसके definition हमें समझी और हमने एक program के एक example के थूह हमने समय जो collection है उसको हम हम Visual Basic में कैसे Declare करते हैं और कैसे हम उसको यूज करते हैं ठीक सुरेंट तो सुरेंट आपको कल त्यावन होगी कल हमने पढ़ा तो हमने उसमें तीन उसमें तीन मैंटोड्स पढ़े ते और एक पॉपर्टी पढ़ी थी तो आज हम यह जो लेक्टर 2 है इसमें समझी कोश्च करेंगे कि जो हमारा यह तीन मैंटोड्स है और एक पॉपर्टी है इसका Visual Basic में हम कैसे यूज करते हैं पिकास Visual Basic जो है वो थ्री मैंटोड्स और वन वन पॉपर्टी फॉलो होती है करेक्षन के अंदर तो हमें स्टुवेंटस यह आज हम समझी कोश्च करेंगे कि यह थो हमा आरे फ्री मैंटोड्स और वन प्रपर्टी है थ्री मैंटोड्स सभाई कोश्च से पहला है हमार Пон nahel दूसरा है आइशारा है है रिमूव मैंथड और चाहता है गौन प्रोपरडी तो स्टेवेंट आज है हम क्याना में इसमें क्रेक्शन सिब्सक्राइब एड है और एड में और आइकर मेंधर्ड इन दोगों हम आज सम्झेंगे लेक्शे 2 ठीक है स्वेट फिर फिर रिमूब और यह सिर्ट और इसको जो है हम lecture 4 में गर्वेट करेंगे ठीकर स्वेट तो आएगे हम समझनी कुछ करते हैं कि हुमारे तीम मैथट्स हैं और प्रपर्टी है क्लेक्शन में वह हम कैसे यूज करेंगे आईए इसको हम समझनी कोछ करते हैं इसकर क्या मतलब है अब जानते हैं कि हम अंद जो है कल जासी कलेक्शन को डिकले करना सीखा की भी इस्वेट देसक में को कैसे कि इसमें आएट्थम की डिफोर और आफ्टर कर्ते हैं लेकिन अज हम इसको हम जाना ही कुछ करने देखें सुछ फैरे इसको मुझे कुछ करते हैं Dim Names as new collection इसका क्या मतब में Names नाम का तो हमने बनाए collection क्या है कि as new collection उसके बाद रिकी है names.add क्या है add हमारा method है add John, John, John रहां quotes में, 1 इसे जो हमने कल lecture 1 पे हमने जो example student लिया था उस पर भी हमने ऐसी यह हमारी होती है कि वह हुआ हुआ index members को यह आप दो को मैरे student's packet में लिखा भी है one is the string key used to refer to the item यह जो item John है इसको हमने एक key या हमने एक index जो है हमने इसको refer करती है one is the string key used to refer the item string किया है जो हमने कहली थी one पर क्या पढ़ा हुआ है one key पर हमारा john item john नाम का item पढ़ा हुआ है ठीक है students तो यह हमने एक छोटा ऐसा हमने एक example लिया अब जबो इसमें हमारा students अगला जो है हमारा वह हमारा before or after यालि कि students यह जो है यह हमारा यह जो छोटा सा code जो मैंने रिखा हुआ है add method का तो इसमें हमारा key जो है की और item का हम कैसी लूज करते हैं यह strengths मैंने आपको यहां बताया ठीक है इसमें पहले बार की strengths मैंने जो लेक्स बन में जो बन लिया था example उसमें मैं आपको मन्दब पता चुका हूँ तो इसमें मैं आपको दुबारा से इस चीको मैं करा रहा हूँ था कि आप लोग से दुबारा से और अच्छे से सीख जाएं उसके बार को स्क्रेट है before और after इसका क्या मन्तब देखे हो अब लोग समें क्या रहा हूँ इसके बार को स्क्रेट फिर आपको यहां हो है you can choose to store the item values exactly where you want using the before and after argument of the add method अब add method में जहां पर हमें argument को छूज करना है कि before या आफ्र जानी इसके बाद याइटम प्रिंट हो इसके बाद याइटम हमने ठीक है before मन्तब पहले after मन्तब बात ठीक है ना you can choose to store the item values exactly where you want to use it कहां पर आप इसको यूज करना चाहरे है the before याइटम पहले and after argument of the add method अब इसको store आप एक example के ताद समझी कोश्च करेंगे जैसे store हमने क्या किया है dim items, items नापके हमने बनाया collection items as new मतलब item एक variable है dim items as new collection उसके बाद किया items dot add 1 items dot add 2 जैसे कलवाज एक example हमने दिया था items dot add 3 अब दो यहां पर store एक चीज़ आपको समझनी है items dot add 3 double post में comma यह हमने दो बत कॉमा लगा है यह हमने 1 रिखा चीक है उसके बाद फिर हमने यहां पर क्या किया हमने group लगाया for i is equal to 1 to 3 यानि i is equal to यानि i is equal to यानि i जो है one से लेकित तीन तर्म जाना है तीन हमारे item है और हम यहां पर रहेंगे print items dot item bracket में i print items dot item bracket में i और next i फिर हमारा यहां पर loop यानि output क्या होगा यानि पहले आपका आएगा 3 फिर आप 3 के बाद 3 के बाद क्या आएगा 3 के बाद यानि कि यह लिखा है before and after तो 3 1 2 यह हमारा इसका output हो जाए यानि पहले आपका 3 नंबर पर जो भी हमने item एड करा होगा वो आएगा यानि इसका output आजाएगा 3 1 2 इस तरीके जरी before और after जो आप आप चुछ करना चाहरा है उसको हम जो है item.add 3,1 for loop लगाया हमने फिर हमने यहां पर रिखा print items.items और bracket में आई next while answer तो महारा output आगया 3 1 2 add method में जो है हमने के 4 हमने यूज करने हमने सीखे अब देखो उसके बाद आता है item index एक तो होता है की के दौरा हम उसको करती है कि महीं कौन से पर पितर से हापर क्या है यह हमारी क्या है 1 क्या है 1 हमारी है 1 is the spring की used to refer to the item वो item को refer कर रही है चीक है वोके उसकी बाद आपके देखना है item लिए item index आपर आता है item method क्या है you may use either the item और key value index और key value क्या है index की बोलते सको key value बोलते है you may use either the index और key value the index value is start from 1 white 40 चा होती index मारा 1 से start हो 0 से start नहीं होता ध्यानक में आपको the index value is start from 1 dim अब जैसे इसको हमने एक example की तरह समल नहीं कोश्च रहेंगे हमने जागे स्विए dim names as new collection names नाम का लिया तो names dot add john 1 simple अब दोगे तरह हमने आप यहाँ स्वेटर के हमने यहाँ पर 1 करा देए 1 जो हमारा index है उसको john है फिर हमने लिए names dot add gaurav यहाँ पर तो हमने इंडेक्स कोई नहीं दिया देखिए point default ही क्या करेंगा इसको 2 ही लेगा को कि हम प्रिंट करेंगे print names dot item 2 bracket पर 2 याँ इंडेक्स में करेंगा तो output क्या एगा जो इस index पर जो हमने आइटम को रेफर कराया है गो फिल्ट होगा तो आपका प्रिंट होके answer आएगा गौरव output क्या आएगा आपका गौरव नहां पर output आजाएगा ठीक है हमने नेम्स नाम का हमने आपके correction लिया names dot add john 1 names dot add gaurav जैसे हम इंडेक्स का इंडेक्स का इंडेक्स का इसमें add method और item method अपने सीखा remove method और count property इसमें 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 और इसको आप सुर्ट समझें बहुत इंपोरेंट है आपके exam अरवाद question यह की उसना है की what do you mean by collection and what methods and property and what other different types of collection in use in basic explain with the example ठीक है तो इसमें से question ही है आपके exam में पुछा जा रहा है तो आप इसको करें और strand lecture देखते समें जब यह कभी आप strand lecture देगें तो mobile की readiness को बढ़ाए mobile का view landscape करें और जो आपकी YouTube पर जो ग्रेड़ की quality है उसको 360-480p select करें इससे बोट पर जो गुरूस में निखा गया है उसको आप देखे notes बनाए और time step इसने वसको complete करें तो collection in business basic में definition होगी क्या होता है कैसे news करते है उसका example हो गया इसके दो method होगा है add method और item method remove or count remove method or count property इसको हम lecture 3 में निखा है की तुसो बेसे हैं yes words thank you very much